So all right, hey guys, what's up everybody, आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल। मेरा नाम है saarvendra और कुछ दिन से ट्यूटोरियल्स नहीं आ रहे हैं, मुझे पता है। तो इस टाइम मैं थोड़ा सा बिज़ी हूँ पी ए सी टेन को भी लेके, तो इस बार अनाउंसमेंट मैं करूँगा थोड़े दिन में ही है पी ए सी टेन की अनाउंसमेंट भी। तो यहाँ जो आज कंसेप्ट की बात है वो है Chhatrapati shivaji maharaj के ऊपर। सो, आ, मेरे फ्रेंड किरण ने बताया था, तो उसने बताया था कि ये छत्रपति शिवाजी की फ़ोटो नहीं है जो मैंने फ्लैग में लगा रखी है। सो ये Chhatrapati Sambhaji Maharaj की है। सो ये गलती से हो गया था, सो इसके लिए बहुत बड़ा सॉरी। और आप रिप्लेस कर सकते हो ये वाली फ़ोटो में, आ, सेम कंसेप्ट होता है, सेम चीज़ें होती हैं, कोई वो इतना फ़र्क नहीं आता। अगर आप ग्लोइंग tutorial देखना चाहते हो तो पीछे मेरे चैनल्स पे अपलोड हैं ग्लोइंग ट्यूटोरियल्स, आप वो भी जाके देख सकते हैं। एंड अगर आपको reels का वेट है कि reels की वीडियो के एनिमेशन डालेंगे तो अब भी थोड़े दिन में मैं डालूँगा, एक दो दिन में ही reels का भी अपलोड कर दूँगा मैं। सो यहाँ आपने सपोर्ट कर रखा है मेरी फ़ोटो को तेईस हज़ार लाइक्स तक, तो इसके लिए बहुत बड़ा थैंक यू। सो जल्दी से हम इसका आफ्टर एंड बिफोर देख लेते हैं एक बार, ये है, ठीक है। तो इसके लिए सीधा जंप करते हैं हम picsart के अंदर, और जब तक खुल रहा है, ओपन हो रहा है ऐप, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर देना। सो यहाँ आपका स्टार्ट हो जाता है एडिटिंग का प्रोसेस। तो इस एडिट में बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन तब भी सिंप्लीफाई करके तोड़ मरोड़ के चीज़ें बनाना और फिर क्रिएट करना, फिर आपके लिए लेके आना, सो ये थोड़ा एक रिस्की काम हो जाता है, लेकिन तब भी इम्पॉसिबल नहीं होता है। सो यहाँ पे ये बैकग्राउंड है जो आपको मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में है, Download Link है, ईजिली आप PNGs वहाँ से निकाल सकते हैं। मीडिया फायर पे होता है या टेलीग्राम ग्रुप में होता है, तो जहाँ मर्जी से आप जाके डाउनलोड कर लीजिए, आपको फैसिलिटी सारी जगह है, ठीक है। सो यहाँ ये अपलोड हो गया है। अब उसके बाद यहाँ से ऐड फ़ोटो में जाना है और यहाँ अपने आप को ऐड करना है। और सबसे पहली चीज़, आपको एक कोई भी डंडा होता है उसको साथ में रखना है, क्योंकि जैसे पोजिंग होती है तो इस हिसाब से आप ऐसे खुद ही नहीं कर सकते कि हाँ मेरे हाथ में एक स्वॉर्ड है। तो उसके लिए थोड़ा आइडिया रखने के लिए मैं बस कह रहा हूँ, बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप खुद समझदार हैं। सो यहाँ ये मैं रख रहा हूँ। अब ये सही लग रहा है या नहीं लग रहा है तो पर्सपेक्टिव के हिसाब से देखें तो सही है, ये इतना भी ख़राब नहीं है। थोड़ा सा इधर कर देते हैं। सो अब ये सही है, बिल्कुल सही जगह पे है। थोड़ा पैर के पास शेडो हट रही है तो उसको भी ध्यान में रखते हुए करना है। सो यहाँ ये परफेक्ट लग रहा है। अब इसको डन कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद जो आपने नेक्स्ट की तरफ बढ़ना है, इसमें थोड़े दो एक स्टेप हैं तो उसे ज़रूर समझना। उसके बाद ये जो स्वॉर्ड है इसको ऐड करना है आपने।
तो इसे हाथ के नीचे अच्छे से ऐड कर लीजिएगा, जहाँ आपको लगे कि हाँ यहाँ मेरे परफेक्ट बैठ रही है स्वॉर्ड, और उसे उतना कर दीजिएगा बड़ा कि वो नीचे से छुपा दे आपकी जो ये ओरिजिनल है डंडा, इसको छुपा दे अच्छे से। तो यहाँ इसने छुपा दिया है। अब उसके बाद ये स्वॉर्ड हो गई है पक्की। अब उसके बाद इसमें ग्लो है। सो ग्लो के लिए आपको ब्लेंड मोड में जाना है, स्क्रीन कर देना है, ठीक है। और स्क्रीन करके अब प्लेस करना है स्वॉर्ड के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे डन हो गया स्वॉर्ड का भी। अब जो इसके अंदर है ये वाला, तो ये वाटर रिफ्लेक्शन शायद आप क्रिएट नहीं कर पाते हैं ये इसके अंदर, तो इसके लिए भी सॉल्यूशन है। आपको ब्लैक पैंट पहन के जो भी फ़ोटो होगी क्लिक करनी होगी, क्योंकि इसमें मेरा चेहरा नहीं दिख रहा है और कुछ भी नीचे की चीज़ें दिख ही नहीं रही है। तो मेन बात यह है कि नीचे स्वॉर्ड और पैंट का है तो कोई इशू है ही नहीं इसमें। सो आपको यहाँ से बस इंक्रीज़ करना है, लाइक PNGs की तरह ही है, आपको जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करके प्लेस कर देना है। वो हर फोटो पे काम करेगा, चाहे मैं इस एरिया पे रखूँ, चाहे यहाँ पे रखूँ, चाहे यहाँ पे रखूँ। सो जहाँ पे भी आप रखोगे वहाँ परफेक्ट काम करेगा, क्योंकि उसकी शेडो वैडो सब ड्रॉ कर रखी है मैंने और रिपल भी बना रखे हैं, तो आपको कोई प्रॉब्लम होनी नहीं है मेरी साइड से। तो यहाँ ये हो गया। अब इसके बाद थोड़ा एक जो रह गया था वो है इस पर सेटन वाला जो होता है इफ़ेक्ट, डेथ वाला बोलते हैं शायद इसे, तो इसको यहाँ प्लेस कर दिया है, ग्लो के लिए मैंने रखा था, ठीक है। तो यहाँ से बस छोटा और बड़ा साइज़ में कर देना है और यहाँ ये रफली इक्वल हो गया है, ठीक है। अब उसके बाद सेव करके आपको लाइट रूम में जाना है। सो यहाँ लाइट रूम में ऐड कर दिया है। अब इसके बाद जो इसमें कलर ग्रेडिंग है वो है, सबसे पहले तो आप विनेट डाल लीजिएगा। विदाउट विनेट ये फ़ोटो थोड़ी अजीब सी लगने वाली है और यहाँ से क्लैरिटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। और इसमें जो मेन है वो है शेडोज़ को आप ओपन करें तभी आप अच्छे से विजिबल हो पाएंगे। तो शेडोज़ ओपन करते आपके फ़ोटो में अलग सी क्लैरिटी आ जाएगी और फिर यहाँ आके सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस कर सकते हैं। एंड, uh, जो आपका यहाँ से टेम्परेचर है वो ब्लू या ग्रीन जो भी आपको चाहिए हो, तो मेरे को थोड़ा येलो टाइप में चाहिए और थोड़ा सा ब्लू टच, वाइब्रेंस अप कर देता हूँ थोड़ा सा और शार्पनेस डाल देता हूँ। सो यहाँ यह परफेक्ट हो चुकी है और शेयर सेव टू डिवाइस कर देते हैं। And thank you and lots of love इस tutorial को यहाँ तक देखने के लिए।